How to fix air-tail internet not working during call तो दोस्तों ये दि आपका SIM में जो ही internet काम नहीं कर रहा है या फिर आपके mobile में call करते वक्त आपका internet काम नहीं करता है तो उस problem का आप कैसे fix कर सकते हैं इस video में मैं आपको बताऊँगा तो दोस्तों कहीं बार ऐसा होता है कि हम किसी के साथ बात करते हैं बहुत लंबा बात कर लेते हैं और अधा सेम टाइम हम अपना internet भी चलाना चाते हैं और उस वक्त हमारा internet काम नहीं करता है तो उस settings को हम कैसे ठीक कर सकते हैं इस video में बताऊँगा वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाना मैं आपको यहाँ पर चार तरीका बताऊँगा चार वेस बताऊँगा चार सोलीशन बताऊँगा जिसके मदद से आप इस problem का हल निकाल सकते हैं और अपने mobile में जो है आप आसान के साथ बात करते हैं इंटरनेट चला सकते हैं तो दोस्तों देखें सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले तो basic settings जो होता है आप एक पर अपने mobile को जो है दोस्तो setting में चले जाएए अपना mobile के setting में उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है Doyle Sim and Cellular Network या फिर sim management show करेगा आपको या फिर mobile network show करेगा ये तीन में एक show करेगा उसके उपर आपको click करना है basically आपको sim में जाना होता है ठीक है और यहाँ पर दोस्तों देखिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहला जो है आपको सबसे पहला जो है आपको क्या करना है यहाँ पर sim के ओपर click करना है जिस sim पर आपको यह problem आ रहा है उसके बाद में access point name आपको जो show कर रहा है या फिर APN का नाम से show होगा उसके ओपर click करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है आपको जो भी internet ही उसके ओपर आपको click करना है यहाँ पर मैं click करता हूँ और APN आपको setup करना होगा यहाँ ठीक है APN जैसे के सबसे main main चीज़ जो है दोस्तों यहाँ पर आपका MCC जो होता है वो 405 होना चाहिए MNC 865 Authentication type not set APN type में आपका default SUPL और XCAP अभी APN प्रोटोकल में IPV4 by IPV6 और यहाँ पर APN roaming प्रोटोकल पर भी आपका same ही होगा और यहाँ पर bearer सबसे important है bearer इसमें आपको defaulte select कर लेना है ठीक है और back चले जाना है बाखी सब आपका same रहेगा आप एक काम कर सकते हैं इसको delete करके आप अलग से एक APN अलग से नया APN भी आप यहाँ पर set कर सकते हैं इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है देखिए आपको back आना है यह आपका हो गया पहला solution और यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर network, mobile network पर चले जाते हो तो यहाँ पर आपको show करेगा network preferences आपको show करेगा ठीक है यहाँ पर मेरा mobile में show नहीं कर रहा है क्योंकि मेरा mobile में कुछ settings अलग है यहाँ आपको वहाँ पर show कर रहा है तो network preference में जानने के बाद में आपको 2G, 3G, 4G, Volte मतलब आपको यह option show करेगा यहाँ पर G यहाँ पर आपको GMS यहाँ पर आपको GCDMA या फिर WCDMA आपको ऐसा कुछ show करेगा ठीक है तो यहाँ यहाँ पर आपको option आ रहा है तो उसको आपको select कर लेना है उसे में आपको 4G जो है वो support करता है और Volte support करता है अभी आपको back आना है दोस्तों यह दो setting करने के बाद में अभी फिर भी आपको problem solve नहीं हो रहा है 90% तो आपको solve हो जाना चाहिए बट still नहीं हो रहा है तो आपको अपने mobile का setting और additional setting में चले जाना है और आपको backup and reset में जाके उसके बाद में reset to factory setting में जाके आपका mobile का system setting जो है उसे आपको reset कर दिना है क्योंकि दोस्तो हमारी mobile में ज्यादा setting छेरखाणी होने के वज़े से जो है यह problem हमें आता है तो reset system setting only पे click करके आप जो है अपना system का जितना भी setting है mobile का setting सिर्फ ठीक है उसे आप reset कर सकते है यह करने के बाद में definitely आपका problem जो है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आयोगा thanks for watching